Hello everyone, once again I welcome you all in my channel English Baba बहुत टाइम हो गया था आप लोगों से इस तरह से face to face बात नहीं कर पाया तो मैंने सोचा क्यों ना आज English Baba Talk की अगली सिरीज लेके आई जाए इस सिरीज में यार मैं जो बात करना चाहता हूँ सबसे पहले वो ही बात करूँगा जो हर बार करता हूँ how to find the content कौन सा chapter, कौन सी poem, कौन से question answers आप घर बैठे बिना मेरी help के English Baba का देख सकते हो मैंने कई बार example दिया है आप सबको मान के चलो यार आप class 10th के बच्चे हो आपके यहां first chapter है एक a letter to God ठीक है आपको वो search करना है घर बैठे तो किस तरह से करोगे आपको बस YouTube पे लिखना है a letter to God by English Baba क्या लिखोगे chapter का नाम लिखोगे a letter to God और आगे लिख दोगे by English Baba मान के चलो आपको इस chapter के चाहिए question answer उस case में आप क्या करोगे आप लिखोगे a letter to God question answer by English Baba आपको उपर इस search बार में मिल जाएगा अगर आप class 9 के student हो मान के चलो आप किसी chapter को search कर रहे हो और उस chapter का नाम है the lost child या the fund they had तो उस case में आप क्या करोगे आप बस को आपको बस लिखना है the fund they had by English Baba कहने का मतलब यह है जो भी chapter आप सर्च कर रहे हो बस उस chapter का नाम लिखो और आगे लिख दो by English Baba आपको उपर ही मिल जाएगा ये तो थी मेरी पहली बात इस तरह से चाहिए आप कोई poem हो कोई chapter हो कोई question answer हो सब कुछ सर्च कर सकते हो in case आपको ना मिले in case जो content आप ढूण रहे हो आपको ना मिले तो आप मेरा number लिख लो हर वीडियो में मैं अपना number देता हूँ 805904145 8059041145 और बिंदास call करो बिंदास मुझे whatsapp करो मुझे कोई problem नहीं है मैं आपको reply करूँगा अब मेरे साथ यानि English बाबा के साथ अगर आप whatsapp ग्रूप पे चुनना चाहते हो तो मेरे इसी number पे आप अपना नाम आप किस class में हो वो class और आप कहा के रहने वाले हो वो लिख के भेज़ दो मैं आपको English बाबा के whatsapp broadcast में add कर दूँगा ध्यान से सुना करो मेरी बातों को मैंने कहा whatsapp broadcast group करी लोग कैते हैं सर आपने हमें ग्रूप में नहीं जोड़ा हमें कोई ग्रूप नहीं दिखाई दे रहा मेरे भाई इसलिए आपको ग्रूप नहीं दिखाई दे रहा क्यूंकि ये एक simple whatsapp ग्रूप नहीं है आप save कर लो और अगर आपको ग्रूप में जुड़ना है तो मेरे इसी नंबर पे 80590-42145 पर आप क्या कर सकते हो मुझे whatsapp कर सकते हो कि sir मैं class 9th में हूँ मुझे group में add कर दो मैं class 10th में हूँ मुझे group में add कर दो regular basis पे आपके पास updates आते रहेंगे हमारे और हमारे साथ all over इंडिया के बच्चे जुड़ गए है अब एक बात मुझे और करनी है वो ये कि यार कुछ बच्चे कुछ बच्चों को ये लगता है कि जो English बाबा है याने कि मैं हर टाइम 24 गंटे बिल्कुल तयार बैठा हूँ बच्चे का फोन आएगा और मैं तयार बैठा हूँ हाँ जी सर अच्छा हाँ ठीक है ओके तो यार मैं आप सब को बता दूं भाई English बाबा जो है वो एक इनसान है he is also a human being मेरी भी कुछ priorities है मेरी भी कुछ personal life है आप मानोगे नहीं कि साड़े बारह या एक बज़े भी मुझ मिल रहा है all over India से मुझे support मिल रहा है लेकिन थोड़ असा इस चीज को समझो यार सुबह 4 बज़े कौन phone करता है यार सुबह 4 बज़े phone मत करो रात को 12 बज़े एक बज़े मुझे calls मत करो बिल्कुल भी हां Sunday वाला दिन है Sunday को आप सुबह से लेकि मुझे शाम तक call करो मुझे कोई problem नहीं है लेकिन working day में Monday to Saturday आप मुझे please call करो शाम को 7 बज़े के बाद 7 से 9 इनफेक्ट 7 से 10 तक आप कभी भी call कर लो जब आपका मन करें क्या मेरी बाते clear हो रही है Sunday को आप सुबह से लेके शाम तक जब आपका मन करें मुझे phone करो phone ना भी उठाओ तो WhatsApp छोड़ दो मै देर सबेर आपका message देख लूँगा और आपको reply कर दूँगा in case अगर आपको कोई chapter नहीं मिल रहा है उसका तरीका मैंने आपको बता दिया और सबसे अच्छा तरीका है कि आप हमारे channel को subscribe कर लो अब बहुत सारे बच्चे हैं जिनने YouTube पे हमारा content बहुत पसंद आता है लेक अगर bell icon को घंटे के बटन को नहीं दबाओगे न तो तुमारा घंटा निकल जाएगा इस बार तो उस bell icon को tap कर लो जिससे जो भी मैं video upload करूं उसका notification आपको मिल जाए आप करता हूं इस English Baba Talk में दूसरी बात पता नि कुछ बच्चे कौन सी thinking रख रहे हैं कहां चल रहे हैं मैं यार समझ नहीं पा रहा हूं दोखो English Baba Channel उन बच्चों के लिए है जो बच्चे English में अच्छे marks लाना चाहते हैं अब बच्चे का अच्छानक से message आता है सर मैं English में 90 plus marks लाना चाहता हूं मुझे important question बेज़ दूँ यार अगर तुम 10th class में हो board से तुमारा paper बन के आएगा उपर से मुझे क्या पता तुम्हारा कौन सा paper आएगा मैं तो केवल आपको ये सिखा सकता हूं कि letter आएगा letter ये नहीं पता सकता कौन सा letter आएगा बस letter का format आपको बता सकता हूं मैं भी आपका school का teacher भी या कोई दूसरा YouTube channel देखते हो वो भी अगर कोई भी चाहे आपके school का teacher हो आपके tuition का teacher हो अगर वो ये कहता है कि ये वाले 5 questions पढ़ ले इस ही मैसे आएगा तो वो जूट बोल रहा है यार इतने इतने तो अब तुम class 10th में आवे गार इतनी बात तो समझो this time your paper will be made by cbsc not by your school teacher and not by me as well ना तो मैं बनाऊंगा ना तुम्हारा school teacher बनाएगा तो इस त चाहूं तो आपके साथ जूट बोल सकता हूं मैं कहा तो बेटे तू ये रट ले और बेटे तेरे आजाएंगे 90% पर यार हमारा काम ये नहीं है कि आपको गलत बात बताए हमारा काम है कि हम आपको सही बात बताए तो आप question के pattern को समझो section A आएगा उसमें unseen passage होगी section B अपने grammar पे काम करो अपने concept पे काम करो अब बच्छा क्या कर रहा है सर ये जो chapter आपने बनाया है ना इसे 10 minute में बना के बेज़ दो अरे मेरे भाई जो picture तीन घंटे की है उसे कभी तुमने तीन मिनट में देखा है क्या और जल्दबाजी किस बात की मैं कह रहा हूँ अभी November चल रहा है November की आज 14th November है Children's Day है आज से भी जो बच्चा ये सोच लेगा कि 24 घंटे मैं से एक घंटा अगर मैं English को दूँगा तो मैं लिख के लिलो मुझसे तो भी उस बच्चे के 80 plus नमबर आने है 100% इस बार लेकिन ए गंटा English का मतलब English का है that's it अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है अगर आपका schedule नहीं बन रहा है मुझसे बात करो मेरा नमबर मैं फिर से बता रहा हूँ आपको 80590-42145 इस नमबर पर कॉल करो मुझे बताओ आपकी क्या समश्या है मेरे साथ ग्रूप में जोड़ो English बाबा चैनल को देखो जो वीडियो बना रहा हूँ हो देखो जिस तरह से आपको गाइड कर रहा हूँ गाइड करो आपके English में अच्छे मांस दिलवाने की जिम्मेदारी मेर भी है बस सर्त यह है कि एक घंटा आपको डिवोट करना पड़ेगा अगर आप यह कर सकते हो तो मैं आपको अच्छे नमबर दिलाने की गैरंटी लेता हूँ अब यार फालतू की बात है तो और क्या करूँ मेरे हिसाब से English बाबा टॉक में बस इतनी ही बात करनी थी आप सबको बताना था और एक चीज का यार हमेशा ध्यान रखना जीवन में कोई काम आए या ना आए यह जो आप पढ़ रहे हो ना यह जो पढ़ाई आप कर रहे ह तो यह आप अपने लिए कर रहे हो मेरे लिए नहीं कर रहे है अपने पेरेंट्स के लिए नहीं कर रहे है अपने फ्रेंट्स के लिए नहीं कर रहे है कल को कुछ बनोगे तो तुम बनोगे अब पढ़ना है या टिक टॉक का वीडियो बनानी है यह तुम जानो तुमारा का जाने मैं तो मिलूँगो आपसे नए वीडियो में बाई